नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और इस वीडियो के अंतर्गत आपसे बात करने जा रहे हैं कि आप देख सकते हैं आज के न्यूज आर्टिकल में एक न्यूज पब्लिश हुई है, जिसमें आप देखेंगे एक नंबर से पास अभ्यर्थियों की फिर से फंस गई नियुक्ति। अब ये नियुक्ति क्यों फंस गई है, आपको जैसे कि पता होगा कि आपकी जो उनहत्तर हजार वाली जो भर्ती थी ये काफ़ी विवादों से पहले से ही चल रही थी और इसमें एक क्वेश्चन गलत आया हुआ था जिसके सभी ऑप्शन गलत थे। उसके लिए जो स्टूडेंट्स थे वो कोर्ट चले गए थे। जब कोर्ट चले गए थे वहां से कोर्ट से उन्हें राहत मिली थी और उनके क्या उनके पक्ष में फैसला आया हुआ था। तो कोर्ट ने कह दिया था कि उनको क्या दिया जाए, नियुक्ति दी जाए। तो उनके लिए फिर इनके प्रत्यावेदन मांगे गए थे, फॉर्म भरवाए गए थे। उसके बाद क्या हुआ कि अभी जो सिंगल बेंच का जो आपका फैसला आ गया है, जिसके अंतर्गत सिंगल बेंच ने ये कहा है कि आप इस पे जो आपने लिस्ट उनहत्तर हज़ार की बनाई थी उसको फिर से रिवाइज करिए, इसे फिर से बनाइए, इसमें कुछ विसंगतियां हुई हैं आरक्षण को लेके, उससे आप फिर से बनाइए। तो उसी के रिगार्डिंग यहाँ पर देखिए, यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है जो इन लोगों की नियुक्ति फंस गई है वो क्यों फंस गई है, क्या केस बन गया है, इस तरीके से आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो इसके अंतर्गत दी गई है। देख सकते हैं हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच के हालिया आदेश से लगा है झटका। क्यों झटका लगा है ये बता दिया मैंने, क्योंकि उन्होंने इस पर रिवाइज करने के लिए कह दिया है। और जो आपको पता है अड़सठ सौ वाली आपकी जो लिस्ट थी उसे भी आपकी कैंसिल कर दिया है। तो इसके लिए भी जो स्टूडेंट्स हैं वो धरना दे रहे हैं और जो एक नंबर वाले स्टूडेंट्स हैं वो भी ठप बैठ गए हैं, उनका भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया है क्योंकि उनको उनकी भी जो प्रोसेस है वो बंद हो चुकी है। अब यहाँ पर आगे देखेंगे <clears throat> तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बाकायदा डिटेल में लिखा हुआ है। देखिए प्रयागराज प्रमुख संवाददाता प्रयागराज से ये न्यूज पब्लिश हुई है शिक्षक भर्ती के रिगार्डिंग। ये देखिए, परिषदीय प्राथमिक विद्यालय में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती के एक नंबर से पास अभ्यर्थियों की नियुक्त नियुक्ति एक बार फिर से फंस गई है। आरक्षण विवाद मामले पर तेरह मार्च को हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने सरकार को उनहत्तर हजार की भर्ती, यानी जो आरक्षण जो विवाद मामला था O B C S T S C वाला, उसके बारे में बेंच ने उनहत्तर हजार की भर्ती चयन सूची पर पुनर्विचार, यानी फिर से इसे रिवाइज करने के लिए कह दिया, आदेश दिए थे। इस फैसले के बाद एक नंबर से पास और नियुक्ति की मांग कर रहे अभ्यर्थियों को झटका लगा। यानी जो इनका यहाँ से फैसला भी आ चुका था, इनके प्रत्यावेदन भी लिए जा चुके थे, सब कुछ इनका हो गया था, बट ये जैसे ही सिंगल बेंच का आपका आदेश आया तो इसमें क्या हुआ, इन लोगों को झटका लगा है क्योंकि इनकी जो प्रोसेस है वो ठप हो गई है, यानी रुक गई है। इस भर्ती के लिए छह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को आयोजित लिखित परीक्षा के, यानी जो आपका ये सुपर टेट का पेपर हुआ था वो छह जनवरी को हुआ था दो हज़ार उन्नीस में में एक प्रश्न के चारों विकल्प गलत थे, लेकिन बारह मई दो हज़ार बीस को जो परिणाम घोषित हुआ कि मैं परीक्षा नियामक पदाधिकारी कार्यालय के विशेषज्ञों ने एक विकल्प को सही मान लिया था। तो यहाँ पर जो परीक्षा नियामक प्राधिकारी थे, मतलब जो आपका है, तो वहां से एक इस क्वेश्चन को क्या कर दिया गया था, इसके जो आंसर एक को सही मान लिया गया था। इसके खिलाफ अभ्यर्थियों की ओर से बीस मई दो हज़ार बीस में एक दाखिल याचिका में हाईकोर्ट ने पच्चीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को उन अभ्यर्थियों को, यानी जो इन्होंने वो आपने याचिका दायर कर दी थी, उसमें जो आपका पच्चीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस को जो अभ्यर्थी थे उनका उनके हित में ये फैसला आता है। परिणाम घोषित करते हुए देने का आदेश दिया था कि आप इनका एक नंबर बढ़ाकर इनका आदेश करिए। इन्होंने इस प्रश्न को हल करने की कोशिश की थी, एक अंक से असफल सफल हो रहे थे और एक अंक से सफल हो रहे थे। आप अब उन्हें एक अंक मिल रहा था तो आप वो सफल हो रहे थे, लिस्ट के अंतर्गत आ रहे थे। तो इसलिए हाईकोर्ट ने आदेश के खिलाफ सरकार, मतलब फिर क्या हुआ कि हाईकोर्ट के आदेश के खिलाफ सरकार चली गई कोर्ट में, और सरकार कोर्ट में चली गई तो स्पेशल अपील को सुप्रीम कोर्ट ने नौ नवंबर दो हज़ार बाईस को भी खारिज कर दिया, यानी इस अपील को खारिज कर दिया क्योंकि जो क्वेश्चन था उसका चारों ऑप्शन गलत था और इस पर जो कोर्ट था, कोर्ट ने पहले ही आदेश दे दिया था कि इनको एक नंबर दे दिया जाए और इनकी जो प्रोसेस है उसे, इनका जो रिजल्ट है उनको घोषित किया जाए और उसके बाद इनके रिजल्ट के साथ ही साथ इनका जो आपका इनका जो नियुक्ति पत्र है वो भी आपका प्रत्यावेदन करके उनका दिया जाए। तो वही चीज यहाँ पे बताई गई है। तो यहाँ पर जो इन्होंने जो सरकार ने जो अपनी लगाई हुई थी याचिका उसे क्या कर दिया और सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पर खारिज कर दिया। अब फिर क्या हुआ देखिए, बाद में परीक्षा नियामक पदाधिकारी को उन अभ्यर्थियों में से उन अभ्यर्थियों से दस से आपका दस से उन्नीस जनवरी तक आपके क्या चले थे, प्रत्यावेदन चले थे, जिन्होंने जिन्होंने पच्चीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक हाईकोर्ट में याचिका या अपील की थी, जिन्होंने पच्चीस अगस्त दो हज़ार इक्कीस तक अपनी जो अपील की थी याचिका में और एक नंबर से पास हो रहे थे। निर्धारित अवधि में इकतीस सौ बानवे अभ्यर्थियों ने ऑनलाइन आवेदन किया था, जो आपके प्रत्यावेदन लिए गए थे, यानी उन दस से उन्नीस जनवरी तक उसमें लिया था, था। इन्होंने इन अभ्यर्थियों के चयन की प्रक्रिया चल रही थी कि हाईकोर्ट में बेंच ने तेरह मार्च को आदेश के बाद यह सब कुछ ठप हो गया, यानी बेंच ने कह दिया कि इस पर आप पुनर्विचार करिए, ये लिस्ट को रिवाइज करिए। तो वही चीज यहाँ पे दी गई है, देख सकते हैं आप। उनहत्तर हजार की चयन सूची पर आरक्षण विवाद में उलझा मामला, ढाई साल कानून कानूनी लड़ाई के बाद खुली थी नियुक्ति की राह। अब ये रुक चुकी है, आपकी राह ठप हो चुकी है। जिन्हें स्कूल में पढ़ाना था वो खा रहे ठोकरें। एक नंबर से पास रहे दुर्गेश शुक्ला, दुर्गेश शुक्ला, राम शुक्ला, रोहित शुक्ला, प्रसून दीक्षित, विकास तिवारी आदि का कहना है कि नौ नवंबर दो हज़ार बाईस को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पांच महीने बाद भी नम, एक नंबर वाले सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति से वंचित रखा गया। जिन शिक्षकों के को विद्यालय में पढ़ाना चाहिए था वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, हमारे साथ भेदभाव किया जा रहा है। तो ये आपका इन लोगों का कहना है और सही बात भी है। इनका जब नियुक्ति में होना चाहिए था तो इनका एक नंबर से लटक गया, अभी तक उनको नियुक्ति नहीं मिली। अब ये जो लिस्ट है वो रिवाइज हो रही है। इसके बाद आप देखिए कि मतलब कितने लोगों को, मान लीजिए कितने लोग लिस्ट के अंदर आते हैं और कितने लोग लिस्ट से बाहर हो जाते हैं। जो भी लिस्ट से बाहर हो जाएगा उनका भी कोई नुकसान नहीं होगा, उन्हें सरकार एडजस्ट करेगी। ओके, तो ये वीडियो आपके लिए था। आपको कैसा लगा है, आपको इन्फॉर्मेशन लगा हो तो आप इसे लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.